भाई देखिए, एग्जामिनेशन बहुत ही नज़दीक आ चुके हैं एंड ऐसे में आशा करते हैं हम कि हिंदी की तैयारी आप बहुत ही बेस्ट तरीके से कर रहे होंगे। ऐसे में हम, हमने सोचा कि अपने चैनल के माध्यम से कुछ मदद किया जाए स्टूडेंट्स की, ठीक है। तो इसीलिए हमने चूज़ जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसका चुनाव किया है और उन्हीं क्वेश्चन को हमने प्रॉपर लिख के और आप सभी के लिए वीडियो बना रहे हैं ताकि आपकी अच्छे से हेल्प हो पाए और और भी चार चाँद लग जाए आपकी प्रिपरेशन में, ठीक है। तो इससे पहले हम इस वीडियो को शुरू करें, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical, मैं हूं आपका दोस्त रोशन पांडे। आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये वीडियो जो है वो पार्ट टू है, पार्ट वन इसका बन चुका है, तो अगर आप नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम कुछ क्वेश्चंस आपको बताएंगे जो कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में दो, तीन या फिर चार साल से पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा हैं और ऐसे क्वेश्चन तैयार करना आपके लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम जो होते हैं उसमें अधिकतर रिपीटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि प्रीवियस ईयर के एग्जामिनेशन में आ चुके हैं, ठीक है। तो सबसे पहला आपका क्वेश्चन यहाँ से ये निकल के आ रहा है कि प्रेमचंद्र के चार उपन्यासों के नाम लिखिए, ठीक है। ये प्रेमचंद्र जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। सो इनसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आपको उन सभी क्वेश्चन को तैयार करना होगा, ठीक है। कुछ ऐसे लेखक हैं, कुछ ऐसे कवि हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं आप सभी के लिए, सो उन्हें ज़रूर आप उनसे रिलेटेड क्वेश्चन को तैयार कीजिएगा। इनमें से एक है प्रेमचंद्र, उसकी भी वीडियोस हम बना देंगे कि कौन-कौन से लेखक, कौन-कौन से कवि बहुत इंपॉर्टेंट हैं और बहुत ज़्यादा उनसे क्वेश्चन बनते हैं, उनसे जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो अधिकतर उन्हीं कवि और उन्हीं लेखक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो प्रेमचंद्र से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे यहीं पे पूछ लिया गया कि प्रेमचंद्र के चार उपन्यासों के नाम बताइए, ये क्वेश्चन पाँच साल लगातार पूछा गया है। सो इस क्वेश्चन को बिल्कुल तैयार कर लीजिए। देखिए प्रेमचंद्र के किन्हीं चार उपन्यास का नाम लिखना है तो सबसे प्रसिद्ध गबन, गोदान, निर्मला और रंगभूमि है। अब इसका कुछ पैटर्न इस तरीके से भी चेंज कर सकता है कि गोदान किसका उपन्यास है, तो अगर आपको पता होगा कि गोदान प्रेमचंद्र का उपन्यास है तो आप अच्छे से टिक करके आ सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन को क्रिएट करना सीखिए, जिस दिन आप ये करना सीख जाएंगे आपको बेहतर नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मृगनयनी के लेखक का नाम बताइए। तो मृगनयनी के लेखक का नाम क्या है? वृंदावन लाल वर्मा है, ठीक है। या फिर क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछ सकता है कि वृंदावन लाल वर्मा किसके लेखक हैं, ठीक है, सॉरी वृंदावन लाल वर्मा के किसी एक लेखन का नाम बताइए, तो वो होगा क्या? मृगनयनी। तो इस टाइप से क्वेश्चन आप बना सकते हैं और बहुत अच्छे से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि चंद्रकांता संतति के लेखक का नाम बताइए। तो चंद्रकांता संतति के लेखक का नाम क्या है? देवकी नंदन खत्री, ठीक है। तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, दो साल पूछा गया है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में, इसलिए हमने इस वीडियो में इसे भी इंक्लूड किया। देखिए अब नेक्स्ट है आपका कि किसी एक संस्मरण लेखकों के नाम लिखिए। किसी एक संस्मरण लेखक का नाम लिखना है तो यहाँ पे हो जाएगा उपेंद्र नाथ अश्क, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड, इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो काफ़ी पूछा जाता है, ठीक है। तो किन्हीं एक संस्मरण लेखक का नाम क्या है? उपेंद्र नाथ अश्क है, ठीक है। ये क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, ये क्वेश्चन कम से कम आठ से दस बार आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछा गया है, भिन्न भिन्न टाइप करके, ठीक है। पहला टाइप तो इसका ये है कि कलम के सिपाही किस साहित्यकार की जीवनी है, तो कलम का सिपाही जो है वो मुंशी प्रेमचंद्र की जीवनी है, ठीक है। कलम का सिपाही मुंशी प्रेमचंद्र की जीवनी है और इसके लेखक कौन है, तो इसी में स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं कि कलम के सिपाही, सिपाही के लेखक कौन है, तो वहाँ पे वो मुंशी प्रेमचंद्र लिख के आ जाते हैं, लेकिन लेखक हैं अमृत राय, ठीक है। लेकिन वो जीवनी किसकी है, तो जीवनी है मुंशी प्रेमचंद्र की, ठीक है। तो कलम का सिपाही मुंशी प्रेमचंद की जीवनी है और इसके लेखक अमृत राय हैं, इसीलिए हमने इसको नोट पॉइंट में डाला है ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप हमें सपोर्ट करेंगे और अच्छे खासे रिस्पॉन्स आएंगे वीडियोस पे तो हम आपके लिए 10-10 क्वेश्चन की सीरीज़ बनाएंगे। सो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी नेक्स्ट वीडियोस देखने के लिए इसकी बहुत सारी पार्ट आएंगी, जिससे आपकी हिंदी की प्रिपरेशन जो है वो बहुत अच्छे से हमारे चैनल के माध्यम से होने वाली है। और अपने दोस्तों को बताएं कि Pandey ji Technical चैनल पर सुबह आठ बजे हिंदी की क्लासेस चलती हैं, जो यूपी बोर्ड एग्जामिनेशन है, बिहार बोर्ड एग्जामिनेशन है या फिर किसी भी बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए ये हिंदी की क्लासेस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सो आप सभी ज्वाइन कीजिए और अगर आप पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम देते हैं तो ये चैनल आपके लिए बेहद परफेक्ट है, ठीक है, क्योंकि इस चैनल पे आपको एंट्रेंस की भी तैयारी कराई जाती है। तो अधिक जानकारी के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक लाइन कमेंट करके बताइए कि ये क्वेश्चन आपको कैसा लगा और हमारा एक्सप्लेनेशन आपके, आपको जो है वो कैसा लगा। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।